हलो एवरिवन गूड इवनिंग वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगी तो जी साम का टाइम है साम के यहाँ पर पॉनी चार हो रहे हैं मतलब चार बजने वाले हैं और मेरे बच्चे चार बज़े जाते हैं टूशन तो दोनों बच्चे को मैं कर रही हूँ यहाँ पर टूशन के लिए रैडी तो अक्रिस तो रैडी हो जाता है खुद से ही पर लग्यों में थोड़ा सा बाल वगरा बनाने का होता है तो बिट्टों के बाल में यहाँ बना दूंगी खुद से वो नहीं कर पाती है अभी छोट बार बार तो बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाती है उनसे तो मैं इस तरी के से पिन लगा देती हूँ आगे रोल डूल बनाके तो थोड़ा सा इरिटेट कम होती है और बच्चों को स्टड़ी करने में नहीं तो बड़ी प्रावलम होती है तो चलिए यहाँ पर जो है दोनों बच्चे जाएंगे टूशन के लिए तो साम के चार बजे से ना मेरा इवनिंग का रूटीन जो है वो स्टार्ट हो जाता है क्योंकि बच्चे टूशन जाते हैं तो फिर आपका मन हो या ना हो उठने का तो उठना ही पड़ता है चलिए फिलाल जो है बच्चों को टाटा बाइवाई कर देते हैं बच्चे चले जाते हैं खुद से ही क्योंकि मेरी सुसाइटी है बच्चों को टूशन दूर नहीं है घर से ज़ादा तो मैं उनको बालकनी से देखती रहती हूं बस पहुँच जाते हैं मैं भी अपना अंदर आ जाती हूं तो उसके बाद जो है मेरा अपना इवनिंग का रूटीन श्टार्ट होता है तो लग जाते हैं अपने काम पे और मॉनिंग में हमें लगता है घर की साफ सपाई करनी है और इवनिंग के टाइम में बहुत ज्यादा काम ऐसे होते है छोटे-छोटे से जो कि देखने में तो आपको कुछ भी न पर चलते हैं बैलकेनी की तरफ और आज बहुत ज्यादा उमस हो रही थी बाहर वैसे बादल लगे हुए थे काले पर दिन में से मतलब ना पूरा दिन बादल में ही चला गया और अभी तो ऐसा कोहरा कोहरा सा मौसम हो रहा था तो चलिए कोई बात नहीं फिलाल जो है मैं ज कोड़ा सा लेंती बनाओ कभी कबार तो होता है एक ने बोल दिया चलो मैं सोसती हूं कोई बात नहीं पर कल की वीडियो में तो बहुत सारे लोगों ने बोला कम से कम चार पांश लोगों ने मुझे यही कमेंन करा है कि आपका वीडियो देखते हैं तुरंत खतम हो जाता है और सुबे से हम आपकी वीडियो का इंतिजार करते हैं और जब देखने बैट हो तो जल्दी खतम हो जाता है तो पता है मैं लंबा वीडियो इसी वीज़े से नहीं बनाती हूं क्योंकि मुझे लगता था सायर आप लोग ना बोल हो जाएंगे इतना लंबा वीडियो देख वीडियो थोड़ा सा चोटा हो जाए तो अगर आप लोग कह रहे हैं कि थोड़ा सा लंबा बनाओ तो मैं कोसिस करूंगी कि मैं वीडियो को बहुत ज्यादा लाइन थी तो नहीं कम से कम 15 मिनट का वीडियो में रखूं और आज का वीडियो भी 14 मिनट का सम्थिंगी तो आज के लिए भी पहले आपको सौरी बोल देती हूं नहीं तो आप लोग बोलोगे दीरी ने हमारी बात नहीं मानी तो चलिया यहां पर मैंने बच्चों को दे दिया है मिलक गरम करके बच्चे ना मेरे टूसन से भी आ गए थे जब तक मेरे अपने घर के मैं छोटे उसके बाद वो लग जाती है क्राफट करने में तो उसको जतना भी टाइम मिलता है भी एवनिंग टाइम में जह है एक तेर गंटा या अधा गंटा जितना भी मिले उतनी देव में वो क्राफ्ट करना पसंद करती है तो मैं उसको मना भी नहीं बोलती हूं क्राफ्ट के लिए हाला कि सीजर वगरा लेके वो करती है और घर बहुत जादा गंदा होता है पर फिर भी मैं ये सोश चूना वो कुछ सीख लेगी तो चलिए कोई बात नहीं सफाई करना मेरे हाथ में है बच्चा को सीख लेगा ना तो वो बहुत अच्छी बात होती है और उसके हाथ में इतनी जादा सफाई है ना वैसे अभी वो बहुत छोटी सी है पर उसके हाथ में हर काम को करने के लिए बहुत जादा सफाई से वो काम करती है बहुत ही अच्छी ट्रोइंग वगरा भी काफी अच्छी कर लेती है तो चलिए घर की काम वगरा थोड़ा बहुत निप्टाए और यह होता है मेरे लिए थोड़ा सा मीटाइम जब मैं खुद को टाइम देती हूं तो मैं क्या करती हूं वॉक करने आ जाती हूं छट पर बाक हजबन लोग भी दिन भर ऑफिस में रहते हैं तो मेरे हजबन फिर उनको अच्छा नहीं लगता अगर वो घर पर आ जाये तो मैं घर पर ना रहा हूं तो मैं कहीनी जाती हूं छट पर आ जाती हूं अपना आधा पोना घंटा जितना मुझे मिल जाए टाइम ना मैं उतनी होती है क्या अपने घर बाले भी मम् 연 लोग हैं मरे शिच्टर लोगं मुझे बात करनी न country fon नहीं करती है कभी तो सब को टाइम देना पड़ता है चलिए जी चट से नीचे आने के बाद मेंने भ noodle की सबजी नानानी थी तो मैं ने मेरी धुली हुई नहीं थी तो मैंने वाश करके मैं छट पे चली गई थी तो वो सूख गई थी तो मैंने उसको पॉंच के अच्छे से साफ कर लिया है और उसके बाद मैं बिट्टो को पढ़ने में ने बिठा दिया था तूसंसे बच्चा आते हैं ना उसके बाद मैं बच्चों को एक इक बाद मैं आपने तो आजयाद बिठा दिया है और बच्चों को पढ़ने में है अपने काम भी देखती हो हूं और बच्चों की इस्टडी भी मुझे देखनी पड़ता हैं तो चलिए etwa मैं बनाऊंगी अज भिंडी कि सबजी औरIRE हजबन के इस्टाइल में में अपने इस तरीके से भिंडी बनाते हैं जो कि मुझे उनके हाथ की भिंडी ना बहुत ज्यादा पसंद है बिल्कुल सिंपल तरीका होता है और सबजी का टेश्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है तो देखिए मैंने क्या करा मस्टर ओयल लिया है उसमें मैं डाल दिया है लस्तन और लस्तन के तर्के के बिना ये सबजी ना अधूरी होती है लस्तन का तर्का इसमें बहुत जरूरी माना जाता है मेरे हजबन बनाते है तो लस्तन का तर्का वो जरूर डालते है उसके बाद मैंने प्याज लिया है प्याज को बिल्कुल रफली हमें चॉप करना है बहुत बहुत ज्यादा नहीं बिल्कुल चुटकी भर आप चाहें तो इसको भी स्किप कर सकते हैं हरी मिर्च आपको इसमें जरूर डालनी है फिर क्या करना है बस इसको पकने के लिए छोड़ देना है इसमें आपको थोड़ा देर उसको ढखके पकाना है और थोड़ा देर आपको फिर उसको खुला रखके पकाना है नहीं तो भींडी आपकी चिपचिपी बनेगे अगर आप पूरा ढखके पकाएंगे तो तो बस बहुत सिंपल तरीका होता है भिंडी बनाने का ये वाला और ये सबजी मैं भी बनाती हूँ पर मुझे ये सबजी न मेरे पति देप के हाथ की ज़्यादा अच्छी लगती है बहुत ज़्यादा टेश्टी बनाते हैं वो ये सबजी होती बिल्कुल सिंपल सी है पर मन करता है ना उसको बिना रोटी सब्जी के भी खालो इतनी जादा तेश्टी लगती है वो सब्जी तो चलिए सब्जी एक साहित में सब्जी को भी देखती जाओंगे सांसाथ में यहां पर बना लेंगे करमा गरम रोटियम और अब मैं आप से मिल ले हूँ सिदा नेक्स डे मौनिंग में मैं सोके उठी और साड़े छे टाइम हो गया था टाइम देखके मुझे लग रहा था साहर अभी रात के ना तीन चार बज़रे होंगे मतलब अर्ली मौनिंग के क्योंकि इतनी तेज की वारिस थी बाहर और अंदर बिल्कुल अंधिरा हो रखा था आप देख स सोने वाले हैं स्कूल को छुटी कराना मुझे बच्चों का बिल्कुल पसंद नहीं है चलिए आज अक्रिस की छुटी है बिट्टू को भेजना है स्कूल तो बिट्टू को ना मैं यहां पर दे रही हूँ पराठे मैंने उसके लिए बनाए थे ट्रैंगल सेप में पराठे स्कूल में तो अक्रिस को टिफिन लेके नहीं जाना था मतलब पार्टी टिफिन लेके जाना था उसको रोटी सब्ची नहीं ले जानी थी तो मैंने उसके लिए टिफिन नहीं बनाया था तो अक्रिस को बहुत देर लग गया था मुझे टाइम उसको रैडी करने में क्योंकि उसको ना मुझे काना की लुक में भीजना था तो उसमें मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था उसको रैडी करने में रेडी करने का मैंने सूट नहीं करा क्योंकि अगर कैमरा लेकि आ बैठ जाओना तो आपका टाइम और जहदा लग जाता है तो मैंने कुछ भी सूट नहीं करा तो उसको आज लेट भी जाना था 9 बजे उसको स्कूल जाना था उसमें बच्चों ने पाने गिरा दिया तो मुझे उसको चेंज करना पड़ा उसी टाइम साम के टाइम पैट्सिर वगरा चेंज करने के बाद बारी आती है घर की क्लीनिंग की तो आटा लेकि आये थे कल हजबन तो मुझे उसको फिल करना था कंटेनर में आटा बिल्कुल खतम हो गया था तो मैंने आटा मंगाया था आटा मैं फिल कर रही थी और आज ना मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर करने वाले हूँ आटा बगरा चाया प्रासन रखते हो ना जो चीजे तो उनको आपको किस तरीके से रखना चाहिए यह मेरी माकेन उसके हैं जो मम्मी हमें पहले से ही बोलती आती थी और मम्मी यह चीजे फॉलो हमेशा करती थी पहले से हम लोग भी देखते आयते थे कि मम्मा ऐसा जरूर करती थी तो जब भी आप अपने कंटेनर में आटा फिल करते हैं आपको आटे को इस तरीके से हमेशा दबा दबा के रखना चाहिए नहीं तो हम लोग क्या करते हैं आटा पकड़ा पल्टा और बस बन करके रख दिया ऐसा आपको कभी नहीं करना चाहिए मेरी मम्मी हमेशा से हमें यह चीजे सिखाती है चाहिए कि जब भी आप आटा रखते हैं तो इस तरीके सा दबा दबा के रखना चाहिए इससे क्या होता है वैसे तो बहुत से लोग इन चीजों को नहीं मानेंगे पर कोई कोई चीजे ऐसी होती है ना जो पुराने लोग हमें बताते हैं वो हमें माननी चाहिए तो ऐसे क्या होता है आपकी घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी आपको इस तरीके से आटा रखना होता है तो आप चाहिए तो इसमें तुलसी भी रख सकते हैं मैं तुलसी नहीं रख रही हूँ ऐसे पर इस तरीके से ही आपको जो है अपना आटा बगरा रखना चाहिए ऐसे आपके घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी तो मम्मी हमें पहले से ही बोलती आती है तो मम्मी की ये बात है हमने बिल्कुल पकड़ रखे है तो हम जब भी आंटा बगर रखते हैं तो ऐसे ही रखते हैं तो यहां पे बिट्टू आई स्कूल से अक्रिस आज आ भी जल्दी गया था तो अक्रिस के आदत है जब भी बिटफीन स्कूल से आती है, कुछ भी वो टिफिन बढ़ चाके लाती है, तो ये सबसे पहले उसका टिफिन देखता है, और ये खाता जरूर है, इसको बहुत ही, अक्रिस कभी अपना टिफिन वापस नहीं लाता, पर बिट्टू हमेशा लाती है कुछ न कुछ बचा के तो अक्रिस उसको जरूर फिनिश करता है घर पागे इसकी बहुत अच्छे आदत लगती है मुझे यह तो चलिए अक्रिस अपना खा रहा है यहां पर और पहले पता है मेरी बात अधुरी रह गई थी पहले जब हम घास कारने जाते है न तो ममी हमेशा दारत थी तो ममी थोड़ा सा भी ला रहे हो न तो उसको हमेशा दबा दबा करना होता है हमेसा आपको डलिया में घास को ना ऐसे दबा दबा के रखना चाहिए उससे भी ना बहुत से उसके फायदे होते थे जानवरों के लिए कि बोलते थे आपका जो भी जानवर आपके पास है ना वो हमेसा अच्छा दूद बगरा देगा और वो कभी मतलब हमेसा हेल्दी रहेगा ज़्यादा फायदे होते है तो चलिए जी ऐहाँ पर बच्चे हाएं मेरे और कपड़े रखे थोड़ा सा ज़्यादा पर तो नहीं थे थोड़ा सा ही थे तो इनको प्लेस पा रेंज्च करके मैं रख दूंगी और कपड़ों का तो मैं ऐसा करती हूँ चाहिए जितने भी म मैं ऐसी कर दी है फिर से आप देख सकते हैं जो बच्चों वाला पोशन होता है नीचे वाला है ना तो दोनों कैबिनेट का ऐसा हाल कर रखा है बच्चों ने कि मैं आपको क्या ही बताऊं कभी कबार तो मेरा मन ना करता है ना करो इनकी प्रेस वगज़ा इनको तैय कर गे ना में बाइ